विल्गम गाइस तु माय चानल ओनीस फूट वर्ड तो आज हम बनाएगे मैगी बिडियानी तो चलिए शुरू करते हैं पहले कड़ाय में दे देंगे ओयल और उसको अच्छी तरह से हीट होने देंगे और अब देंगे ब्याद इसको भी अच्छी तरह से कुख होने देंगे और तब तक कुख करेंगे जब तक ये ब्राउनिश नहोरा गया तब देख सकते हैं ये ब्राउनिश हो चुका है और अम हम इसको साय्ट कर लेंगे अब उसी तेल में हम देंगे सादा जीरा और दे देंगे तेज़ पत्ता और अभी दे देंगे बारिक कटे हुए प्यार और इसको भी अच्छे तरह से कुख करना होगा अब देंगे हडी मेच कर दो अब देंगे जींजर गालिक पेस्ट अब देंगे जींजर गालिक पेस्ट अब आप इसको असे कुख करने के बाद हम दे देंगे केचप आप इसके जगा टोमटो भी उसकर सकते हैं इसको असे कुख कर लेंगे और अब हम देंगे लाल मीच पाउडर उसके बाद देंगे धनिया और जीरा का पाउडर निक्स्ट कर के इसके बाद देंगे हर्डीकां पाउडर असको आपाउडर कि कुकर लेंगे और हम दिदेंगे वह पहले फ्राइ किया हुआ प्याज और हम देदेंगे फूल अब ग्लास पानी क्योंकि मैं तीन पैकेट मैगी बनने वाले हूँ अब देदेंगे मैगी मसाला अब थोड़ा से नमक देगे मैं इसको मिक्स कर लोंगी अब दोंगी थ्री पैकेट्स ओफ मैगी दूसरे साइड में मैं एक अंडे को फ्राइ कर लूँगी तो मैं देडी पैन में तेल और देदूने वोंडा देदूने थोड़ा से नमक थोड़ा से लाल मुच पावडर और थोड़ा से धनिया और जिरा का पावडर और दूसरे साइड पर देडेंगे इसमें रोस में वाटर्ट थोड़ा सा आर्टर कि अधो फ्लेवर को इसको तिक निस्ट कर लेंगे अब हम देंगे इसमें कोरियंडर लिए कि इसको निक्स्ट कर लेंगे क्यूंकि वो अंडे में इसका फ्लेवर नहीं है तो हम क्या करेंगे उस एंडे को लेकर इसमें रख देंगे और इसको बहुत अश्य दो धाख लेंगे और इसके बाद जब होगा हमारा नागे बिड़ानी रेडी हो गया थैंक यू पर वाचिक वीडियो अच्छे लगे तो लाइक करना और सब्सक्राब करना मन दूना थैंक यू